Hello dear students, standard 10th maths chapter number 14 statistics and आज का टॉपिक है वो है median. So previously chapter number 14 के वीडियोस के अंदर हमने डिटेल सॉल्यूशन और टॉपिक पढ़ा था, एक मीन और एक मोड का। जैसे स्टैंडर्ड नाइन्थ में आपको मीन, मीडियन और मोड स्टैंडर्ड नाइन्थ में आया था, वैसे ही स्टैंडर्ड टेंथ में आपके पास तीनों मिलने वाला है, मीन, मीडियन एंड मोड, जिसमें से चैप्टर नंबर 14 के वीडियोस के अंदर मीन और मोड कैसे फाइंड करना है वो हमने देख लिया है। एक बार फिर से हम आज मीडियन की बात करने वाले हैं, नाइन्थ क्लास के बेसिक फंडा से लेके टेंथ क्लास तक मीडियन में क्या आता है वो देखने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करें तो डेटा की बात कर लेते हैं। हमारे पास जो इंफॉर्मेशन होती है वो दो टाइप की होती है, एक अनग्रुप डेटा और एक ग्रुप डेटा। एक अनग्रुप होता है और एक ग्रुप होता है। अब दोनों में डिफरेंस क्या है? अनग्रुप डेटा जो है वो आप स्टैंडर्ड नाइन्थ में पढ़ के आए हो, अनग्रुप डेटा स्टैंडर्ड नाइन्थ में पढ़ के आए हो, और ग्रुप डेटा जो है आप स्टैंडर्ड टेंथ में पढ़ते हो। जैसे प्रीवियसली वीडियो में हमने डिस्कस किया था, वैसे ही अनग्रुप डेटा के लिए हमने नाइन्थ में मीन और मोड कैसे फाइंड करना है वो देख लिया है, और जो भी ग्रुप डेटा है उसमें मीन और मोड कैसे फाइंड करना है वो टेंथ के चैप्टर नंबर 14 में देखा था। तो आज बात करने वाले हैं मीडियन के बारे में। तो नाइन्थ का भी अभी हम एक बार रिवाइज कर लेंगे, क्योंकि अगर नाइन्थ का आपको नहीं आता है मीडियन कैसे फाइंड करना है तो बोर्ड की एग्जाम के वन मार्क्स के क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है, तो वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे पहले नाइन्थ के बेसिक से स्टार्ट करेंगे। नाइन्थ में अनग्रुप डेटा आता था, लाइक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ thirty seven, forty, forty one, forty three and fifty two, ऐसी एक अनग्रुप डेटा हमारे पास है। अब ध्यान रखो, अगर, अगर मैं ऐसा बोलूँ कि इसका मीडियन क्या होगा, तो अगर स्टैंडर्ड नाइन्थ आपने अच्छे से पढ़ा हुआ है तो स्टैंडर्ड नाइन्थ में आता था मीडियन मतलब बीच वाला टर्म, तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच मतलब बीच में सभी को दिख रहा है। 41 वाला जो मतलब यहाँ पे फ़र्स्ट सेकंड और थर्ड मतलब थर्ड जो है ऑब्जर्वेशन थर्ड ऑब्जर्वेशन कौन सा है? थर्ड ऑब्जर्वेशन है फोर्टी वन तो ये फोर्टी वन जो है वो आपका क्या हो जाता था? मीडियन तो यहाँ से हमको स्टैंडर्ड नाइन्थ में ऐसा सिखाया था कि अगर मीडियन फाइंड करना है तो नंबर ऑफ़ ऑब्जर्वेशन गिन लो। अगर नंबर ऑफ़ ऑब्जर्वेशन ऑड मिल रहा है, यहाँ पे देखो आपको ऑड मिलेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो मीडियन फाइंड करने के लिए एक फॉर्मूला है n plus one by two means एक, दो, तीन, चार, पाँच तो यहाँ पे एन की जगह पर five plus one by two six by two three तो फ़र्स्ट सेकंड एंड थर्ड ये हो जाएगा आपका मीडियन। तो आपने नाइन्थ में ऐसे पढ़ा था कि अगर नंबर ऑफ़ ऑब्जर्वेशंस जो भी है वो आप गिनते हो और वो अगर ऑड मिल रहा है, ठीक है तो क्या करना है, जो भी टोटल नंबर ऑफ़ है उसमें प्लस वन करके बाई टू करो, बाई टू करने पे हमको थ्री मिल रहा है, तो थर्ड ऑब्जर्वेशन कौन सा है, thirty seven, forty and forty one, तो फोर्टी वन आपका आंसर हो गया। बट अगर आपके पास अनग्रुप डेटा में एक और ऐड कर दूँ तो ये क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, thirty seven, forty, forty one, forty three, fifty two and sixty one. तो ये कैसे करोगे आप, तो यहाँ पे कितने हैं, one two three four five and six, तो total six number of observation है। तो उसके लिए फॉर्मूला मैं बता रहा हूँ कि अगर कोई भी इवन नंबर्स में है, ये नाइन्थ में आप पढ़ के आए हो, अगर इवंथ नंबर में है तो n by two plus n by two plus one upon two, मतलब एन बाई टू जो ऑब्जर्वेशन है वो उसमें प्लस वन ऐड करो वो वाला डिवाइड बाई टू। देखो चलो अब यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स बाई टू मतलब थर्ड प्लस यहाँ पे फोर्थ डिवाइड बाई टू, मतलब प्लस वन ऐड करना है तो यहाँ पे जो उसके प्लस वन ऐड कर दो। अब थर्ड कौन सा है, फोर्टी वन, फोर्थ कौन सा है, forty three by two, three plus one four और एट फोर बाई टू मतलब फोर्टी टू। तो ये हो गया आपका मीडियन। तो ऐसे हम मीडियन फाइंड करते थे नाइन्थ के अंदर, ठीक है। तो जो अनग्रुप डेटा होता है, अनग्रुप डेटा मतलब कि ऐसे जिसमें ग्रुप वाइज नहीं होता, जो आप स्टैंडर्ड टेंथ में पढ़ने वाले वो ग्रुप डेटा है। तो अनग्रुप डेटा के अंदर अगर टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन और निकल रहा है तो टोटल नंबर यहाँ पे लिखो प्लस वन बाई टू, जो भी मिल रहा है थर्ड मिल रहा है तो थर्ड ऑब्जर्वेशन चेक कर लो, वो आपका हो जाएगा मीडियन।
और अगर total number of observation even है तो मतलब सिक्स है तो सिक्स बाई टू मतलब three plus four upon two तो थ्री वाला फोर्टी वन है, फोर वाला फोर्टी थ्री है बाई टू तो ये आपका आंसर मिल जाएगा फोर्टी टू। तो ये अनग्रुप माई अनग्रुप डेटा के लिए था जो आप स्टैंडर्ड नाइन्थ में पढ़ के आए। अब जो हम देखने वाले हैं वो ग्रुप डेटा के लिए, कौन से ग्रुप डेटा के लिए। तो जो स्टैंडर्ड टेंथ का जो टॉपिक है मेन ग्रुप डेटा के लिए मीडियन कैसे फाइंड करना है वो आज हम देखने वाले हैं। और जो ग्रुप डेटा होता है वो ऐसा होता है। तो ग्रुप डेटा में फर्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं 14.3 एक्सरसाइज जो मीडियन वाली है उसका ही फर्स्ट सम से हम स्टार्ट करेंगे। तो उसमें क्या है, जो हम इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करते हैं हमारे घर पे, मतलब जो लाइट बिल आता है, ठीक है, उसमें मंथली यूज़ ऐसे दिया है कि 65 टू 85 यूनिट यूज़ करने वाले कस्टमर्स मतलब कंज्यूमर कितने हैं, फोर हैं। फाइव कंज्यूमर मतलब पाँच घर ऐसे हैं जिसमें मंथली यूज़ होता है, मंथली यूनिट होता है 85 टू 105 ऐसे। तो ये जो है वो ग्रुप डेटा है। आपको तो सिर्फ इसका मीडियन फाइंड करने से मतलब है। आपके क्वेश्चन में ऐसा बोला होगा कि find mean, mode and median, and बाद में आप देख लो कि तीनों में कौन सा कंपैरिजन कैसे मिल रही है, ठीक है। मीन और मोड आपको ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ, मीन और मोड आपको ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ। आपको आज जो टॉपिक में है वो है मीडियन। तो यही वाले एग्जाम्पल में आपको मीन और मोड तो फाइंड करना ही है, मैं मीडियन कैसे फाइंड करते हैं वो सिखाऊंगा। तो कैसे करते हैं, तो जैसे आप क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी मतलब सी एफ फाइंड करते थे, क्या फाइंड करते थे, सी एफ फाइंड करते थे, वैसे ही यहाँ पे हम सी एफ फाइंड करेंगे। तो सी एफ मोड में कैसे फाइंड करते थे, ये वाला फोर यहाँ पे रख दिया, फोर प्लस फाइव क्या होता है, nine, nine plus thirteen twenty two, twenty two plus twenty कितना होता है, forty two, forty two plus fourteen fifty six, fifty six plus eight sixty four, sixty four plus four sixty eight. तो टोटल कितना मिल गया, जो एन है वो सिक्सटी एट मिल गया। यस और नो, आपको दिया ही है ना सिक्सटी एट कंज्यूमर्स, तो आपको सिक्सटी एट लास्ट में आना चाहिए। बाकी सेम प्रोसेस आप जो कर रहे थे वैसे ही करनी है। आप कैसे कर रहे थे, मतलब एन जो आपको मिल रहा था कितना है सिक्सटी एट, तो पहले एन बाई टू फाइंड करो, कितना मिलेगा थर्टी फोर। तो थर्टी फोर से ज्यादा कौन है, जैसे मोड में करते थे वैसे ही एन सिक्सटी एट है, एन कितना मिला आपको सिक्सटी एट, तो एन बाई टू करोगे तो कितना मिलेगा sixty eight by two thirty four मिलेगा, कितना मिलेगा थर्टी फोर। तो 34 से ज़्यादा आपको सी एफ में चेक करना है। किसमें चेक करना है? सी एफ में। तो 34 से ज़्यादा सी एफ में कौन है? ये रहा 42। तो यही वाली लाइन पे आप यहाँ पे देखोगे तो आपको मिल जाएगी फ्रीक्वेंसी एफ, कितना मिलेगा? 20। वही लाइन पे यहाँ पे जाओगे तो जैसे आप मोड वाला फाइंड करते थे वैसे ही यहाँ पे मीडियन क्लास मिलेगा, और वो क्या होगा? 125 टू 145। तो ये क्लास से हमको एल मिल जाएगा 125, जैसे मोड में करते थे वैसे। अब सी एफ क्या होता है? मैंने पहले ही बोला था कि उसके जस्ट ऊपर वाली सी एफ, सी एफ यहाँ पे मिल गया 22, और एच क्या मिलेगा? H class length, class length यहाँ पे गैप है 20 का। बस आपको सिर्फ इतना रेडी रखना है। अब आपको ओनली फॉर्मूला अप्लाई करके गिनना है, दूसरा कुछ है नहीं मीडियन में। तो फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करेंगे? मीडियन का। मैं यहाँ पे मीडियन का फॉर्मूला लिखा रहा हूँ, वही आपको अप्लाई करना है। सो फॉर्मूला है, याद रखना, median is equal to L plus N by two minus C F upon F into H. ये फॉर्मूला है, आपको परफेक्ट प्रिपेयर करना है। L plus N by two minus C F upon F into H. So we have L equal to 125, तो यहाँ पे पुट कर देंगे L 125 plus N by two कितना है? 34, सी एफ कितना है यहाँ पे 22, डिवाइड बाय एफ कितना है 20, और एच क्लास लेंथ कितनी है 20। तो यहाँ पे देखोगे 20 कट हो जाएगा, बचेगा क्या 125, 4 माइनस टू मतलब 2, 12, तो ये कितना हो जाएगा 137। तो ये 137 जो मिला वो क्या मिल गया आपको? मीडियन। तो मीडियन कैसे फाइंड करते हैं? मीडियन फाइंड करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, पहले जैसे आपने मोड फाइंड किया है वैसे ही मीडियन में पहले सी एफ फाइंड कर लो। अगर आपके पास अनग्रुप डेटा है तो क्लास 9 से जैसे मैंने पहले बोला वैसे करना है, और अगर आप क्लास 10 से हो तो ग्रुप डेटा आएगा, तो ग्रुप डेटा यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ से आपको मीडियन फाइंड करना है तो सी एफ फाइंड करना पड़ेगा। मीन्स सी एफ वाले कॉलम ऐड कर दो। सो सी एफ वाले कॉलम ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे एफ लिखना है, फिर यहाँ पे ऐड करना है, फिर ऐड करना है, फिर ऐड करना है। लास्ट में जो भी आपके पास टोटल एन है वो आना चाहिए। तो यहाँ पे हमारे पास एन इक्वल टू 68 है तो 68 मिल गया। अब आपको क्या करना है, जो भी एन मिल रहा है उसका बाई टू मतलब 34 मिल गया।
एन क्या मिला हमारे पास? सिक्सटी एट एन क्या मिला? सिक्सटी एट तो एन बाई टू कर दोगे तो आपको मिल जाएगा थर्टी फोर अब ये जो थर्टी फोर है, उससे जस्ट ज़्यादा मतलब थर्टी फोर से ज़्यादा क्या होगा? फोर्टी टू क्या होगा? फोर्टी टू तो वो वाली लाइन में आगे देखो तो ये आपका हो जाएगा एफ़ इसको नहीं लेना है, इसके ऊपर वाले को सी एफ़ लेना है। इसके जस्ट ऊपर वाले को आपको सी एफ़ लेना है। वही लाइन पे आगे जाओगे तो ये हो जाएगा आपका फ्रीक्वेंसी एफ़ ट्वेंटी और वही लाइन पे यहाँ पे जाओगे तो आपका ये एल हो जाएगा one twenty five. So L equal to one twenty five, median class one twenty five to one forty five, frequency twenty, N by two clearly thirty four और सी एफ़ जो है वो ट्वेंटी टू। क्लास लेंथ भी मिल गई है। अब आपको करना क्या है, आपको एक फॉर्मूला प्रिपेयर करना है, कौन सा? मीडियन का L plus N by two minus C F upon F into H. L है हमारे पास one twenty five plus N by two है thirty four minus C F है ट्वेंटी टू अपॉन एफ़ है ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, कट हो जाएगा, बचा वो आंसर। अब ये देखो ये क्या है, मीडियन। क्या है? मीडियन। तो देखो मीडियन क्लास हमारे पास कौन सा था, 125 टू 145। तो ये जो 137 है वो मीडियन क्लास में आने वाला ही है, ठीक है। तो ऐसे आप मीडियन फाइंड कर सकते हो। तो आज जो देखा वो हमने मीडियन के बारे में नाइन्थ और टेंथ का बेसिक देख लिया है, और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम मीडियन के अच्छे से अच्छे सम करने वाले हैं।